नमस्कार, चार का चक्रव्यूह में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, कौन किसके चक्रव्यूह में फंसा, इस शो में आपको विस्तार से बताएंगे। चक्रव्यूह में आज सबसे पहले बात योगी के चक्रकाल में फंसी लिबरल गैंग की, जिसे प्रयागराज हिंसा के mastermind के घर बुलडोजर चलने पर अब दर्द उठने लगा है और ये गैंग जावेद के समर्थन में खड़ी होकर फिर माहौल बनाने की कोशिशों में लग गई है। फिर बात करेंगे शाह के चक्रव्यूह में फंसे ममता बनर्जी की, क्योंकि खुफिया एजेंसियों ने खुलासा किया है कि Bengal में जुमे के बाद से भड़क रही हिंसा में al qaeda का हाथ है। चक्रव्यूह की तीसरी खबर में बात करेंगे झूठ के जाल में फंसे अरविंद केजरीवाल की, जो दिल्ली के स्कूलों पर लगातार झूठ बोल रहे हैं और अब अपनी ही बातों में फंस गए हैं। चौथी और आखिरी खबर में बात करेंगे हिंदुओं के चक्रव्यूह में फंसे मुस्लिम समुदाय की, क्योंकि Nupur Sharma के समर्थन में अब Nepal में भी रैली निकाली गई है। चलिए शुरुआत करते हैं चक्रव्यूह की और सबसे पहले बात योगी के चक्रकाल में फंसे देशद्रोहियों की। प्रयागराज हिंसा के mastermind Javed Ahmed के घर योगी का बुलडोजर चल गया। Javed Ahmed के साथ साथ उसकी बेटी और उसकी पत्नी को भी पुलिस हिरासत में पूछताछ के लिए रखा गया है। लेकिन यूपी में जुमे के बाद दंगा भड़काने वाले इस पूरे परिवार को जब उनके गुनाहों की सजा मिली है तो आतंकियों का साथ देने वाले और देश के खिलाफ जहर उगलने वालों ने फिर एक बार छाती पीटना शुरू कर दिया है। अब ये पूरी कहानी क्या है, इसे समझने की जरूरत है। कैसे इस मामले के लिंक जेएनयू से जुड़ गए हैं, क्यों ये देशद्रोही Javed Ahmed के समर्थन में आ खड़े हैं, पूरे मामले में इन लोगों का क्या रोल है। तो बात कुछ ऐसी है, Javed Ahmed जो प्रयागराज हिंसा का mastermind है और आफरीन फातिमा ये मोहतरमा Javed Ahmed की बेटी हैं, जेएनयू की छात्र हैं। इतना ही नहीं, ये शाहीन बाग घटना के mastermind, सीएए में दंगे भड़काने वाले शर्जील इमाम की काफी करीबी है। इतना ही नहीं, खुद जावेद भी सीएए के दंगों में शामिल था। अब जावेद के फोन से जब पुलिस को कुछ अहम सबूत हाथ लगे तो इस लड़की से पूछताछ की गई और इन सब के मद्देनजर जब जावेद के अवैध तरीके से बनाए गए घर को तोड़ा गया तो इस मामले में छाती पीटने एएमयू के पूर्व छात्रों की एक संस्था एएमयू कोऑर्डिनेशन कमेटी और कट्टरपंथी समर्थक आफरीन फातिमा और उसके अब्बू के पक्ष में खुलकर खड़े हो गए। इसको लेकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने एक पत्र जारी किया है। जारी पत्र में कहा गया है कि UP Police जानबूझकर फातिमा के परिवार को परेशान कर रही है, उनसे जबरदस्ती घर खाली करवाया जा रहा है। साथ ही प्रशासन की इस कार्रवाई को मानवाधिकारों का हनन बताते हुए लिखा है कि आफरीन फातिमा एक सक्रिय छात्र नेता है जो मुस्लिमों के मुद्दे को उठाती रही है।
हमारा मानना है कि हिंदू राष्ट्रवादी सरकार के विरोधी रुख के कारण उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। हम एएमयू के लोग आफरीन और उनके परिवार के साथ मजबूती से खड़े हैं। आफरीन फातिमा एएमयू के विमेन कॉलेज स्टूडेंट यूनियन की अध्यक्ष रह चुकी है, लेकिन जिस कमेटी की ये सब बात कर रहे हैं उसके यूनिवर्सिटी से किसी तरह जुड़े होने की बात को तो पहले ही एएमयू प्रशासन खारिज कर चुका है। ऐसे ही आफरीन के समर्थन में उतरकर अशरफ हुसैन नाम के ट्विटर यूजर ने लिखा कि छात्र नेता आफरीन फातिमा के घर पर प्रयागराज प्रशासन बुलडोजर चलाने जा रहा है। 11 बजे तक घर खाली करने का वक्त दिया गया है। आफरीन के माता-पिता और बहन घंटों पहले डिटेन किए जा चुके हैं। सोचिए, एक अकेली लड़की इस वक्त किस मानसिक तनाव से गुजर रही होगी। यहाँ अहम सवाल यह है कि ये लोग क्यों आफरीन के समर्थन में छाती पीट रहे हैं। तो बात कुछ ऐसी है कि Afreen Fatima AMU women college student union की पूर्व अध्यक्ष और जेएनयू की छात्र संघ की काउंसलर है। ये शर्जील इमाम की करीबी तो है ही, साथ ही इसने आतंकवादी अफजल गुरु को निर्दोष बताते हुए एक ट्वीट भी किया था, जिसमें इसने अफजल गुरु के फैसले पर फिर से विचार करने की अपील की थी। ये जेएनयू की वही छात्र नेता है जिसने सरकार के साथ-साथ सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जहर उगला था। उसने राम मंदिर और आतंकवादी अफजल गुरु की फांसी जैसे महत्वपूर्ण फैसलों पर संदेह जताकर देश की सर्वोच्च न्यायिक संस्था की अखंडता को चुनौती दी थी। 25 जनवरी 2020 को यूजर के न्यूज चैनल की ओर से ट्विटर पर पोस्ट किए गए 45 सेकंड के एक वीडियो में फातिमा ने भीड़ को भड़काने की कोशिश की थी। सीएए और एनआरसी का विरोध करते हुए उसने कहा था कि उसने महसूस किया है कि ना तो सरकार और ना ही सुप्रीम कोर्ट मुस्लिमों के भरोसे के लायक है। फातिमा ने कहा था कि आतंकवादी अफजल गुरु निर्दोष था और संसद पर हमले में उसका हाथ ही नहीं था। उत्तर पूर्व भारत को देश के बाकी हिस्सों से काटने का आह्वान करने वाले शर्जील इमाम तक के पक्ष में ये फातिमा मुखरता से बोलती रही और उस आतंकवादी की गिरफ्तारी को गलत बताते हुए उसे इस्लामोफोबिया का मामला करार दिया था। इसी फातिमा ने दावा किया था कि BJP मुस्लिमों को अपराधी बनाना चाहती है। अब इस फातिमा का अब्बू जब दंगा करवाता पकड़ा गया है तो इन देशद्रोहियों को दर्द उठने लगा है, क्योंकि है तो सब एक ही ईमान के। राणा अयूब, सुचित्रा विजयन जैसे लोग बस देश के खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाकर उसका माहौल खराब करना चाहते हैं, इसे बदनाम करना चाहते हैं और ये करने के लिए ये समय-समय पर मुद्दे ढूंढकर दंगों को भड़काने जैसी हरकतें करते हैं। फिर जब इनकी पोल खुल जाती है तो ये खुद को एएमयू कोऑर्डिनेशन कमेटी बताने वाले लोग आके इनके समर्थन में खड़े होकर सरकार के खिलाफ जहर उगलने लगते हैं, जिससे दुनिया के सामने ये देशद्रोही बेचारे बन जाए और हर जगह सरकार की थूथू होने लगे। लेकिन इस बार जावेद हो, आफरीन हो या फिर दंगे का कोई भी आरोपी हो, ये लोग चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन अपने कर्मों की सजा जरूर भुगतेंगे।
यहां आफरीन के समर्थन में मोर्चा खोलने वाले इन देशद्रोहियों की पोल खुली तो वहीं mamata banerjee के लिए नई मुसीबत खड़ी हो गई, क्योंकि खुफिया एजेंसियों ने खुलासा किया है कि Bengal में जो भी हिंसा भड़की है उसके पीछे आतंकी संगठन al qaeda का हाथ है। Bengal में पैगंबर के अपमान के नाम पर जिहादियों ने हिंसा भड़काई। कोलकाता से सटे हावड़ा में Nupur Sharma के खिलाफ किए गए प्रदर्शन से ऐसा खौफनाक मंजर देखने को मिला जिससे Bengal में डर का माहौल बना हुआ है। जुम्मे की नमाज के बाद लगातार Bengal को दंगे की आग में झुलसने के लिए छोड़ दिया गया और सरकार मूक दर्शक बनी देखती रही। पुलिस की कड़ी मुस्तैदी के बाद भी वहां दंगाइयों ने जमकर बवाल किया। Nupur Sharma के खिलाफ प्रदर्शन इतना उग्र हुआ कि पहले पुलिस पर पत्थरबाजी की गई, उसके बाद हजारों की संख्या में सड़क पर उतरे मुस्लिम समुदाय के लोगों ने आगजनी कर गाड़ियों की आवाजाही ठप कर दी। इसके बाद जिला अधिकारी ने जिले में धारा 144 लागू कर दी। पूरे हावड़ा जिले में इंटरनेट सेवा बंद करनी पड़ी। अब इसकी आग मुर्शिदाबाद में भी पहुंच गई। मुर्शिदाबाद में जुलूस निकाले जा रहे और विरोध प्रदर्शन होने लगे, लेकिन लगातार सवाल बना हुआ था कि Bengal में भड़काई जा रही हिंसा के पीछे किसका हाथ है। खुफिया रिपोर्ट्स के अनुसार Bengal में हिंसा के पीछे al qaeda का हाथ सामने आया है। खुफिया रिपोर्ट्स में यह भी बताया गया है कि उग्रवादी समूह Bengal के विभिन्न हिस्सों में हिंसा और अशांति को बढ़ावा दे रहे हैं। al qaeda हाल ही में दिल्ली और मुंबई समेत कई बड़े शहरों में आतंकी पहले ही आत्मघाती हमले की चेतावनी दे चुके हैं। इस बार वो सीधे Bengal में अशांति फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। al qaeda पूरे देश में अशांति फैलाने की कोशिशों में लगा है। इसके मद्देनजर सतर्कता भी जारी की गई है। इसके साथ ही Bengal में ममता के टुकड़ों पर पलने वाले रोहिंग्यों का भी इस हिंसा को भड़काने में बड़ा हाथ माना जा रहा है। लेकिन अब इस मामले की जांच को एनआईए से करवाए जाने के लिए कलकत्ता हाईकोर्ट में याचिका डाली गई है, जिस पर आगे सुनवाई होगी और हिंसा का तमाशा देखने वाली mamata banerjee के लिए भी अब बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाएगी, क्योंकि अगर al qaeda के साथ-साथ ममता के लोग इस हिंसा में शामिल रहे तो फिर पहले से ही सीबीआई की मार झेल रही ममता दीदी एनआईए के शिकंजे में फंस जाएंगी। अब ममता दीदी तो हिंसा के चक्कर में फंस गई, लेकिन हिमाचल में 5 साल मांगने गए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी वहां अपने झूठ में फंस गए। दिल्ली के स्कूलों की रूपरेखा बदलने का दावा करने वाले अरविंद केजरीवाल ने हिमाचल प्रदेश में जाके लोगों के सामने यह दावा किया कि हिमाचल प्रदेश में ज्यादातर बच्चे सरकारी स्कूल में जाते हैं, जो राज्य की गरीबी को दर्शाता है। दिलचस्प बात तो यह है कि इसके लिए केजरीवाल ने एक आंकड़ा भी बताया और बस वही वो फंस गए। आंकड़ों के मुताबिक 14 लाख छात्र स्कूल जाते हैं, उनमें से 8.5 लाख सरकारी स्कूल में जाते हैं, जबकि 5.5 लाख बच्चे प्राइवेट स्कूलों में। स्कूलों की हालत बहुत खराब है।
लेकिन अब केजरीवाल के इस बयान के बाद गौर करने वाली बात यह है कि जो आंकड़ा केजरीवाल ने बताया उसके मुताबिक लगभग 70 से 80 प्रतिशत बच्चे सरकारी स्कूलों में जाते हैं, जिसका मतलब यह हुआ कि हिमाचल प्रदेश में इतनी गरीबी है कि लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में भेजना अफोर्ड नहीं कर सकते। केजरीवाल ने यह सोचकर कि आंकड़े बोलेंगे भी तो कौन उनके आंकड़ों पर ध्यान देने वाला है, बोलने की तो बात है, कुछ भी बोल दो कौन ध्यान देगा। लेकिन केजरीवाल भूल गए ये सोशल मीडिया का जमाना है, वो एक तर्क देंगे, सोशल मीडिया उसकी पूरी पोल पट्टी खोलकर रख देगा। और ऐसा ही हुआ। केजरीवाल ने अपने बयान में ये कहा कि आज के समय में हर माता-पिता अपने बच्चे को अच्छी से अच्छी शिक्षा देना चाहते हैं, लेकिन हिमाचल में स्थिति दयनीय होने के चलते बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं। केजरीवाल एक तरफ तो दिल्ली में सरकारी स्कूलों की शेखी बगाड़ते फिरते हैं और दूसरी तरफ हिमाचल में सरकारी स्कूलों को लेकर यह बयान दे रहे हैं। आप खुद देखिए, इस साल की शुरुआत में दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने दावा किया था कि दिल्ली के सरकारी स्कूलों में जाने वाले छात्रों की संख्या में 21 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। केजरीवाल के साथ साथ सिसोदिया जहां बच्चों का दिल्ली के सरकारी स्कूलों में जाने को बड़े गर्व से बताते हैं, वहीं हिमाचल प्रदेश में ऐसे करने वाले बच्चे गरीब हो जाते हैं। ये तो केजरीवाल का लॉजिक है सरकारी स्कूलों को लेकर, और केजरीवाल के लॉजिक के मुताबिक अगर सरकारी स्कूल में जाना गरीबी का प्रमाण है तो फिर दिल्ली में भी गरीबी का लेवल बहुत हाई है, क्योंकि केजरीवाल के मुताबिक यहां तो बच्चे प्राइवेट स्कूल छोड़कर सरकारी स्कूलों में दाखिला ले रहे हैं। हिमाचल प्रदेश में आगामी चुनाव के लिए जहां केजरीवाल अपनी जमीन तैयार कर रहे हैं, वहीं उनके एक झूठ से वो ऐसे चक्रव्यूह में फंसे हैं जिससे एक बार फिर उनकी फजीहत हो रही है। केजरीवाल अपने झूठ में फंसे और Nupur Sharma के समर्थक अब अपनी आवाज बुलंद करने में लगे हैं। पैगंबर मोहम्मद पर टिप्पणी के बाद जिस तरह से मुस्लिम समुदाय एकजुट होकर देश भर में हिंसा का माहौल बनाने में लगा है, वैसे ही अब Nupur Sharma के खिलाफ भड़क रही आग के बाद दुनिया भर के कई लोगों का समर्थन उन्हें हासिल हो रहा है। इसी कड़ी में Nupur Sharma और हिंदू धर्म के समर्थन में पड़ोसी देश Nepal में बड़ी रैली आयोजित की गई। Nepal में रह रहे हजारों हिंदुओं ने Nupur Sharma के समर्थन में सड़कों पर रैली निकाली। ये रैली राजधानी काठमांडू के अलावा बीरगंज, पीरगंज और बाकी कई शहरों में भी निकाली गई। इस दौरान जय हिंदू, जय हिंदुत्व और जय श्री राम जैसे नारे लगाए गए। रैली में जो हिंदू शिव और राम का नहीं वो किसी काम का नहीं जैसे पोस्टर भी दिखाई दिए। बीरगंज में रैली के दौरान एक हिंदू संत ये कहते नजर आए कि हिंदू आस्था के खिलवाड़ होने पर भी वो चुप्पी साध कर नहीं बैठेंगे।
लोगों ने साफ कहा कि पहले भी हिंदू धर्म को गाली दी गई, हाल ही में पाकिस्तान में शिव मंदिर को तोड़ दिया गया, फिर कराची में एक माता मंदिर में तोड़फोड़ की खबरें सामने आई, फिर भारत की घटना को लेकर मुस्लिम समुदाय ने सड़कों पर उतरकर हिंसक प्रदर्शन किए। दुनिया भर के इस्लामिक देशों ने भारत को निशाना बनाना शुरू कर दिया। ऐसे में इन हालातों के मद्देनजर अब वहां शांतिपूर्ण जुलूस निकालकर अपने धर्म की रक्षा की जा रही है। इसमें भी कुछ जिहादियों ने अड़ंगा डाला, लेकिन Nepal के लोगों ने अपनी कवायद नहीं छोड़ी। Nupur Sharma का समर्थन करने के साथ ही वहां हिंदू समर्थकों ने पाकिस्तान मुर्दाबाद के भी नारे लगाए। अहम बात यह भी है कि भारत में जिस तरह मुस्लिम समुदाय ने माहौल बनाया है, उसमें ज्ञानवापी में शिवलिंग के अपमान का मुद्दा तो पूरी तरह से दब गया है। शिवलिंग का जो अपमान हुआ, उससे जो हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंची, क्या उसके खिलाफ बोलने को कोई आगे नहीं आएगा? क्या उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी? मोहम्मद साहब पर नुपुर ने टिप्पणी की तो पूरा मुस्लिम समुदाय सड़क पर आ गया, लेकिन शिवलिंग को फव्वारा बनाने की जो कोशिश की उसका क्या? क्या ऐसे ही अब हिंदू भी सड़क पर उतर आए? लेकिन इस मामले को दबाए जाने के लिए Nupur Sharma के खिलाफ जिस तरह से देश में नफरत और खौफ का माहौल पैदा किया जा रहा है, उसके पीछे का केवल एक ही उद्देश्य है, जिसके तहत हिंदुओं के मन में डर बैठाया जा सके। लेकिन Nepal ने फिर एक बार भारत का समर्थन कर और हिंदू धर्म को बचाने की जो कवायद शुरू की है, पैगंबर के अपमान के नाम पर भले ही इस्लामिक देशों में प्रोपेगेंडा चलाया जाना शुरू कर दिया है, लेकिन भारत की भाजपा की निलंबित नेता को देश भर से कई लोगों का समर्थन भी हासिल हुआ है, जिससे मुस्लिम मुस्लिम समुदाय को भी ये दिखाने की कोशिश की गई है कि अब हिंदू चुप बैठने वाला नहीं है। चक्रव्यूह में मेरे साथ आज इतना ही। कल फिर कौन किसके चक्रव्यूह में फंसेगा नए मुद्दों के साथ पेश होंगे और दिखाएंगे कई और सनसनीखेज खुलासे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV.